हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम IOC यानी इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड का डिटेल एनालिसिस करेंगे दोस्तों। ये कैसा है, अचानक रॉकेट बन सकता है या क्या गिर सकता है या क्या इसके लेवल टारगेट होंगे, इसका डिटेल एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों इसके वीडियो को पूरा देखिएगा। दोस्तों हम इसका अभी एक एक करके जैसे कि इसका टेन पैरामीटर्स भी देखेंगे उसमें और क्या क्या लेवल्स और टारगेट्स होते हैं तो डिटेल देखेंगे। दोस्तों इसका एक बार फंडामेंटल पे भी एक बार नजर मार लेते हैं। इसका मार्केट कैप देखो 99,743 करोड़ है और इसका स्टॉक पी देखो 3.91 पर चल रहा है। देखो कितना कम पी पर अवेलेबल है दोस्तों। और उसका ये आर ओ सी ई देखेंगे तो दोस्तों ये 14.8% है और यानी 15 के आसपास ये आर ओ ई भी 20.19% है। तो ये भी देखो 15 के ऊपर है तो बहुत अच्छा है दोस्तों ये। और पी तो देखो 25 हम बोलते हैं, देखो कितना 3 के आसपास नजर आ रहा है, 5-4 तक। देखो प्राइस टू बुक वैल्यू देखो एक से भी कम है, बाप रे। देखिए बुक वैल्यू 119 है, उसका रेट देख रहे हो एक सौ छः रुपये पर चल रहा है, तो एकदम बहुत ही अट्रैक्टिव रेट पर नजर आ रहा है। इंडस्ट्री पी देखो 16.4 है और ये देखो ये 3.91। Promoters holding 51.5% government of India के अंडरटेकिंग है और यहाँ पर प्लेज भी कुछ गिरवी नहीं रखा गया है शेयर। और यहाँ पर आप देखेंगे तो इन डेट देखें तो एक से ऊपर है, थोड़ा डेट थोड़ा ज़्यादा है दोस्तों, लेकिन डेट में अगर हम नीचे देखेंगे इसके बैलेंस शीट में तो डेट देखा जाए तो दोस्तों ये कम हुआ है दोस्तों। जैसे कि मार्च में देखो यहाँ पर इनका ये बोरोइंग देखो यहाँ पर बढ़ते बढ़ते बोरोइंग 129,790 करोड़ तक था, ये कम हो गया one sixteen, one lakh sixteen thousand six fifty three crore हो गया। तो ये मतलब डेट कम करते जा रहे हैं, तो इस तरह ये भी प्लस पॉइंट है इसमें। और फिर P G ratio price earning to growth ratio एक से कम होना चाहिए, तो कितना कम है, बहुत ही ग्रोथ इसमें नजर आ रहा है दोस्तों। और हाई देखो वो 118 पर गया था, हाई के आसपास अभी मतलब है, और ये और लो में भी 71 तक ये गया था ये। इसके बाद डिविडेंड यील्ड देखो 11.3%, कितना अच्छा डिविडेंड दोस्तों देखो दे रही है ये। तो और फेस वैल्यू देखो टेन रुपीज़ है इसका। इंट्रिंसिक वैल्यू देखो देखो 219 है और रेट देखो इसका आधे रेट पर अवेलेबल नजर आ रहा है। और E P S earning per share तो इस तरह से देखो ये नजर आ रहा है। और दोस्तों इसका चार्ट, पूरा चार्ट देखेंगे तो देखो किस तरह से ये चढ़ा था, यहाँ पर 225 तक गया था दोस्तों। इसके बाद से लगातार ये गिरावट हो रही थी, 70 तक गिरा था, अब यहाँ पर ये 106 तक नजर आ रहा है। अब ये यहाँ पर दोस्तों एक साल का अभी चार्ट देखेंगे, एक साल में दोस्तों ये एक साल में यहाँ से आप देखेंगे, यहाँ अभी यहाँ से हम पकड़ते हैं दोस्तों, अ, यानी कि देखो ये बराबर 87 90 के आसपास एक साल पहले था, तो यहाँ से तो लगभग बढ़ ही रहा है दोस्तों। लेकिन फिर भी जो इसका जो ये हाई है एकदम 225 तक, ये तो देखो 2017 तक गया हुआ था दोस्तों, तो यहाँ तक तो अभी तक भी नहीं आया, उसके बाद लगातार गिर ही रहा है दोस्तों। यहाँ पर 115 पर इसका रेजिस्टेंस नज़र आ रहा है, 115 116 तक ही गया था, फिर क्या लगातार फिर नीचे गिर गया दोस्तों। तो इसके अंदर दोस्तों ये देखा जाए तो ये अच्छा खासा ये बढ़ सकता है लेवल के हिसाब से। एक से 116 का एक बार लेवल इसने काट दिया ना तो अचानक से बढ़ता हुआ डेढ़ सौ रुपये तक ये चला जाएगा। और वहाँ पर ये 225 का ये इसका ये जो टारगेट है वहाँ पर भी ये जा सकता है। इसके बारे में हम देखेंगे दोस्तों। पहले इसका एक क्वार्टरली रिजल्ट पर भी एक बार देख लेते हैं। क्वार्टरली रिजल्ट देखो, जून 20 का जो रिजल्ट 21 का रिजल्ट आया था, यहाँ पर देखो जून 20 में साठ हज़ार करोड़ था, यहाँ पे एक सौ पंद्रह करोड़ हो गया, एक सौ पंद्रह लाख करोड़ हो गया। तो यहाँ पर भी देखो बड़ा है। और यहाँ पर प्रॉफिट देखो जून 20 में two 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 seven thousand crore था, यहाँ पर देखो six thousand one one zero crore था। तो यहाँ पर देखो बढ़ोतरी तो, तो नजर ही आ रही है। मार्च में तो 20 में लॉस था और ये मार्च 21 में देखो प्रॉफिट है। तो हर तरीके से देखो क्वार्टरली भी रिजल्ट बढ़ता जा रहा है और पूरा प्रॉफिट एंड लॉस अगर आप देखेंगे हम लोग तो देखिए जैसे कि हमने देखा मार्च 2017 मार्च में वो सेवनटीन में तो 2017 में ये अच्छा खासा बढ़ा था, यानी 225 तक गया था। तब उस समय देखो प्रॉफिट कितना था, तीन लाख पचपन हज़ार करोड़ के आसपास देखो इसका सेल्स था, सॉरी। और यहाँ पर अब भी देखो ये तीन लाख ट्वेंटी वन में three lakh sixty three thousand और आगे देखो चार लाख वही क्रॉस होने वाला है। तो मतलब देखो सेल्स तो बढ़ ही रहा है और यहाँ पर इसका प्रॉफिट नाइनटीन थाउजेंड करोड़ था टू थाउजेंड सेवनटीन में और एक मार्च ट्वेंटी वन में देखो ट्वेंटी वन थाउजेंड करोड़ भी क्रॉस हुआ था और आगे चलकर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड करोड़ भी ये क्रॉस होना। तो प्रॉफिट भी बढ़ रहा है, सेल्स भी एकदम उस लेवल से तो आगे बढ़ ही रहा है। तो दोस्तों इसमें पूरा ग्रोथ होने का पूरा चांसेस हर तरह से नजर आ रहा है दोस्तों। डेट भी कम कर रहे हैं ये लोग और रिजर्व वगैरह भी देखो ये अच्छा खासा बढ़ता जा रहा है और बोरोइंग भी देखो यहाँ पर उन्होंने कम किया है। तो हर एक लेवल पे यहाँ पर प्लस पॉइंट नजर आ रहा है दोस्तों। तो दोस्तों इसमें जैसे हमने देखा है, देखो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आप देखोगे तो यहाँ पर आप देखोगे तो देखो एफ आई आई का हिस्सेदारी यहाँ पर 5.81 से यहाँ पर देखो बढ़ गया है 6.71। डी I S का हिस्सेदारी में कुछ खास चेंजेस नहीं है, हल्का सा थोड़ा सा चेंज हुआ है, कम हुआ है, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है दोस्तों। और पब्लिक का तो शेयर होल्डिंग कम हुआ है तो उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। मेन देखो एफ आई आई ने बढ़ाया है और बाकी सब चल रहे हैं अच्छे खासे, तो एकदम स्ट्रॉन्ग साइन नजर आ रहा है। इस शेयर ने अभी डेढ़ रुपये का डिविडेंड भी दिया है, डिविडेंड भी अच्छा खासा दे दिए है। और दोस्तों यहाँ पर इसमें दूसरे पीयर से भी कंपेयर करेंगे हम लोग तो यहाँ पर आपको देखने मिलेगा डिटेल। दोस्तों यहाँ पर पीयर का कंपैरिजन देखो यहाँ पर बताया गया है। देखो रिलायंस का तो इससे इतना खास डायरेक्ट कंपेयर नहीं कर सकते, फिर भी देखो रिलायंस का पी देखो थर्टी वन पर चल रहा है, लेकिन इतना अच्छा तो ग्रोथ भी नहीं, डिविडेंड देखो कितना कम है इसका। और यहाँ पर आप देखो आर ओ सी ई देखो कितना कम है दोस्तों, ये आप देखेंगे तो इतना जो इसका रेट नजर आ रहा है, लेकिन उसमें आर ओ सी ई देखो कितना कम है, एट नजर आ रहा है। जबकि यहाँ पर इंडियन ऑयल का देखो आर देखो ये एटीन फोर्टीन पॉइंट एट फाइव है, बाकी के देखो ज़्यादा है, तो इसमें देखो ज़्यादा इसमें ग्रोथ नजर आ रहा है। और देखो इसमें पी थर्टी वन है इसका, आई ओ सी एल देखो थ्री पॉइंट नाइन वन है, बाकी के भी देखो बी पी सी एल देखो एट है, और यहाँ पर देखो ये Chennai petroleum corporation thirty four thirty five तक नजर आ रहा है। तो दोस्तों इसके पीई के बेस पर हम देखें, अगर ऊपर आते हैं दोस्तों, ये पीई के बेस पर अगर देखें, इसका पीई देखो थ्री पॉइंट नाइन वन तक है, तो इसका जैसे कि प्राइस और ये पीई रेशियो कैसे आता है दोस्तों, जैसे कि प्राइस पी मतलब प्राइस और ई मतलब earning, price divide by earning करेंगे तो ये थ्री पॉइंट नाइन वन मिलता है अपने को। तो ये अगर समझो पच्चीस भी अगर हो जाता है तो एग्जांपल के लिए हम यहाँ पर देखते हैं दोस्तों, अभी कैलकुलेटर में अगर इसको पच्चीस, ये समझो पच्चीस हो गया आपका, पच्चीस हो गया और उसको इंटू मल्टीप्लाई करेंगे इसको अर्निंग पर शेयर से ट्वेंटी सेवन पॉइंट वन, पच्चीस भी हो गया तो देखो इसका रेट सिक्स सेवन सेवन बन जाता है दोस्तों। तो चलो पच्चीस तो नहीं जाता था, लेकिन इसका देखो इंडस्ट्री पी सिक्सटीन के आसपास है, तो इसको इंडस्ट्री पी से अगर समझो सिक्सटीन पॉइंट फोर ही पकड़ लूँ, सेवनटीन पकड़ लूँ, इंटू इसका जो अर्निंग पर शेयर है इंटू ट्वेंटी सेवन पॉइंट one भी अगर करूँ तो भी इसका रेट देखो फोर सिक्सटी रुपीज़ तक जाने तक नज़र आ रहा है दोस्तों। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो ये पाँच पाँच सौ रुपये तक ये अगर इसके लेवल पे अगर इंडस्ट्री पी के साथ भी कंपेयर करके देखेंगे तो इतना ये सस्ते रेट पर अवेलेबल है, कम से कम यहाँ पर तो चलो ये भी नहीं तो कम से कम पुराना वाला हाई दो सौ पच्चीस तक तो आराम से जाता हुआ बन सकता है दोस्तों, इसमें देखा जाए तो। तो इसलिए मेरा मानना है कि दोस्तों यहाँ से अब ये इसका रेजिस्टेंस तो एक सौ पंद्रह रुपये अगर निकल जाता है तो यहाँ पर यहाँ पर देखो फिर वन डेढ़ सौ रुपये तक का इसका टारगेट रहेगा, डेढ़ सौ फिर के बाद देखो यहाँ पर वन सिक्सटी तक, सिक्सटी फाइव तक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है, ये निकल गया तो आराम से दो सौ पच्चीस तक भी आराम से जा सकता है। और जैसे इसमें न्यूज़ भी बीच में आया था दोस्तों एक महीना पहले भी, ये अपना जो कैपेसिटी भी ग्रोथ करते जा रहे हैं, इसमें अट्ठाईस हज़ार करोड़ का इसमें और इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं। इसमें इन्होंने गुजरात गवर्नमेंट ने भी उनके साथ एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरटेकिंग पास किया हुआ है, जिसके तहत उन्होंने और भी बहुत अच्छा खासा इसमें ग्रोथ नजर आ सकता है, सेल बढ़ेगा, हर एक उनकी कैपेसिटी बढ़ेगी। तो ये सब होने के कारण तो ये आराम से पाँच सौ तक भी जा सकता है दोस्तों, लेकिन इसमें थोड़ा समय लगेगा। ऐसा नहीं मैं बोलता हूँ कि तुरंत बढ़ना शुरू कर देगा, हर एक लेवल पे ये बढ़ सकता है दोस्तों, ये धीरे धीरे जैसे लेवल और टारगेट के हिसाब से जाएगा। और दोस्तों इसमें जैसे कि मैंने हम पैरामीटर्स में देखे थे, अलग अलग दस पैरामीटर से अगर देखें तो इसमें देखो इसका सेल्स भी अच्छा खासा बढ़ रहा है, नेट प्रॉफिट भी अच्छा खासा बढ़ रहा है, बुक वैल्यू भी बढ़ता जा रहा है, सॉरी बुक वैल्यू भी अच्छे रेट पर अवेलेबल है। और यहाँ पर देखो पीई रेशियो जो है वो भी बहुत अट्रैक्टिव रेट पर थ्री पॉइंट नाइन बोलते वाह एकदम कौड़ियों के दाम में एकदम अवेलेबल है। डिविडेंड दस ग्यारह परसेंट का देखो डिविडेंड दे रही है।
डेट इसमें दोस्तों ज़्यादा है फिलहाल, लेकिन वो भी डेट कम करे जैसे मैंने आपको बताया, तो भी प्लस पॉइंट ही है। और R O C R O E भी देखो पंद्रह के ऊपर तो वो एक पॉइंट देंगे। शेयर होल्डिंग पैटर्न भी ज़बरदस्त है। टेक्निकल लेवल तो एकदम सस्ते रेट पर एकदम लेवल पर अवेलेबल है दोस्तों, ये एकदम आधे दाम पर अवेलेबल है। मैनेजमेंट तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कम है दोस्तों इसमें हाथ, तो इसमें देखो नौ पॉइंट मिलता है दस मिनट, तो हर एक लेवल पर इसमें प्लस पॉइंट नजर आ रहा है दोस्तों। तो इसमें मैंने प्लस पॉइंट माइनस पॉइंट हर एक लेवल पे आपको डिटेल में डिस्कशन की है दोस्तों इसमें। लेकिन इसमें ऐसा नहीं कि मैंने कह दिया आप उसमें शेयर डायरेक्ट जाके खरीद लीजिए, मैंने अपना इसमें राय बताई है, आप अपने इन्वेस्टमेंट एडवाइजर से पूछ के अपना डिसीजन लीजिए, क्योंकि अब मैं आपका कुछ रिस्क वगैरह जानता नहीं ना दोस्तों, आप कितना रिस्क ले सकते हो आप, इसलिए जो भी आप एक्शन लेना आप अपने इन्वेस्टमेंट एडवाइजर को जरूर पूछिएगा। और दोस्तों मेरे टेलीग्राम को चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, इसमें मैं डेली बेसिस पर न्यूज़ लाता रहता हूँ। Thank you.